सारे बच्चे अपनी क्लासरूम में बैठे हुए थे और मैथ्स के टीचर सामने वाले व्हाइट बोर्ड पर कुछ सवालात लिख रहे थे। अब्दुल्ला कॉपी पर सर झुकाए कुछ लिखने में मसरूफ था जब सुलेमान ने इसे चुटकी काट कर अपनी तरफ मुतवज्जे किया। अब्दुल्ला ने इसे देखा तो सुलेमान की आंखों में शरारत हलकोरे ले रही थी। इसने होंठों पर उंगली रखकर अब्दुल्ला को चुप रहने का इशारा किया और शरारती हंसी हंसता हुआ पेंसिल उठाकर आगे बैठे गोलू से फहद की गर्दन में पेवस्त कर दिया। फहद को गर्दन पर कुछ चुभने का एहसास हुआ तो उसने गर्दन को मसलते हुए बुरा बुरा मुंह बनाते हुए गुस्से से पलटकर पीछे बैठे सुलेमान की तरफ देखा। अब्दुल्ला फौरन से सर झुकाकर अपनी कॉपी पर कुछ लिखने में मसरूफ हो गया। तो सुलेमान को भी कुछ समझ ना आया और अब्दुल्ला की तरफ झुककर उसकी कॉपी पर लिखने लगा। लबों पर शरारती हंसी छुपी हुई थी। फहद ने इसे मसरूफ देखकर पीछे बैठे दूसरे बच्चों पर नजर डाली और वापस चेहरा आगे की तरफ कर लिया। चंद लम्हे गुजरे थे जब इस बार अब्दुल्ला ने सुलेमान से पेंसिल छीनी और उठकर फहद की तरफ पेंसिल बढ़ाकर गर्दन में पेवस्त कर दी। फहद ने जल्दी से गर्दन घुमाई और फिर से सुलेमान की तरफ देखा। सुलेमान ने अब अपनी नोटबुक पर सर झुकाकर आड़ी तिरछी लकीरें खींचनी शुरू कर दी और अब्दुल्ला बेसबब खिड़की से बाहर देखने में मसरूफ हो गया। वली भाई पीछे बैठे ये सारा खेल देख रहे थे। फहद फिर से इन दोनों को अपनी तरफ मुतवज्जा ना पाकर मुंह बनाता हुआ आगे देखने लगा। अब फिर से सुलेमान ने पेंसिल उठाई, वो और अब्दुल्ला ही ही करके हंसने लगे। वली भाई ने आहिस्ता से हाथ आगे बढ़ाए और सुलेमान का दामन अब्दुल्ला के साथ बांधकर फिर कुर्सी से भी बांध दिया। अब जैसे ही सुलेमान ने पेंसिल फहद की तरफ बढ़ाई और उठने की कोशिश की, उसकी चेयर उसके उठने के साथ ही ऊपर उठ गई। साथ ही अब्दुल्ला भी खड़ा हो गया। क्लासरूम में हलचल मच गई। दोनों की चेयर्स टकराने लगीं। इस अचानक उफ्ताद पर वो दोनों हक्का बक्का एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। सारी क्लास के बच्चे ये देखकर दबी दबी हंसी हंसने लगे। टीचर ने पलट कर देखा तो अब्दुल्ला और सुलेमान धम से वापस बैठ गए। टीचर ने सारे बच्चों को खामोश रहने का इशारा किया। सब बच्चे खामोश होकर अपने काम में मसरूफ हो गए। सुलेमान और अब्दुल्ला भी शर्मिंदा शर्मिंदा से सर झुकाए दामन की गांठ खोलने लगे और काम में मसरूफ हो गए।
जैसे ही क्लास खत्म हुई, फहद इन दोनों की तरफ पलटा और शरारती अंदाज में बोला,
जैसी करनी वैसी भरनी।
इन दोनों ने गुस्से से फहद की तरफ देखा, फिर सुलेमान हट धर्मी से बोला,
क्या मतलब? क्या तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि तुम्हारी गर्दन में पेंसिल हम पेवस्त कर रहे थे?
इसकी बात सुनकर सारी क्लास हंसने लगी। आगे से फहद मासूम सी सूरत बनाकर आंखें पटपटाने लगा और कहने लगा,
जैसी करनी वैसी भरनी। <laughs> मैंने तो ऐसा कुछ बोला ही नहीं।
फहद की बात सुनकर सुलेमान और अब्दुल्ला बुरी तरह से शर्मिंदा हो गए। इतने में ब्रेक की बेल हुई और सारे बच्चे बाहर निकलने लगे। सुलेमान और अब्दुल्ला भी सर झुकाए क्लासरूम से बाहर निकल आए। शाम के वक्त सारे बच्चे पार्क में खेल रहे थे। कोई झूला झूल रहा था तो कोई फुटबॉल खेल रहा था। इतने में सुलेमान चलता हुआ पार्क में दाखिल हुआ और सीधा झूलों के पास आ गया। झूलों पर एक बच्ची बैठी झूल रही थी। सुलेमान ने इस बच्ची को झूला छोड़ने का कहा और वो ना मानी तो सुलेमान ने झूला पीछे से पकड़ा और इतनी जोर से धक्का दिया कि बच्ची दूर जा गिरी। उसी वक्त वली भाई पार्क में दाखिल हो रहे थे। उन्होंने जैसे देखा कि सुलेमान ने बच्ची को गिराया है, वो भाग के गए और बच्ची के पास जमीन पर बैठकर इसका हाथ पकड़ा। बच्ची मुंह बसूरने लगी तो वली भाई इसे पुचकारते हुए बोले,
ओ शहजादी, आप तो बहुत प्यारी गुड़िया हैं, कितनी प्यारी आंखें हैं आपकी। शहजादियां रोती नहीं हैं। अच्छा,
वली ने इस छोटी बच्ची के आंसू साफ किए और फिर उठकर खड़े होने में उसे सहारा भी दिया। बच्ची खड़ी हो गई तो उसे हाथ से पकड़कर बेंच पर ले जाके बिठाया और पीने को अपनी पानी की बोतल भी दी। जैसे ही बच्ची बोतल मुंह से लगाने लगी तो वली भाई ने इसे टोका।
बिस्मिल्लाह गुड़िया, सबसे पहले कलमा पढ़ते हैं, कलमा पढ़िए।
छोटी बच्ची वली के पीछे दोहराती हुई बोली, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब पिए पानी।
और वली भाई ने इसके बाद पूछा,
आपको चोट तो नहीं लगी?
बच्ची ने नफी में गर्दन हिलाई तो वली भाई ने कहा,
अब आप जाके बाकी बच्चों के साथ खेलें।
बच्ची भाग के गई और बाकी बच्चों में शामिल हो गई। वली भाई वापस आए तो अब सुलेमान के साथ फहद खड़ा कुछ बहस कर रहा था। सुलेमान इसे गुस्सा दिला रहा था। सुलेमान इसका मजाक उड़ा रहा था। तभी वली भाई सुलेमान से कहने लगे। वली भाई कुछ देर को चुप होकर सुलेमान की तरफ देखने लगे।
और फिर वली भाई कहने लगे,
सुलेमान, आपको एहसास है कुछ? एक छोटी सी बच्ची को आपने झूले से गिरा दिया। अगर उसकी कोई हड्डी टूट जाती, कोई फ्रैक्चर आ जाता तो तावान तो आपके वालिदैन ने ही भरना था। आपको क्या फ़र्क पड़ता? आपको पता है हमारे पाक रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से कितनी मोहब्बत और शफ़क़त से पेश आते। जब भी मौसम का कोई नया फल आता, हमारे पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सबसे पहले बच्चों में बांट देते। और जब सफ़र करने जाते तो अपनी सवारी पर बच्चों को आगे बिठाकर सैर करवाते। आप दोनों सुबह क्लासरूम में काम के दौरान जब फ़हद को डिस्टर्ब कर रहे थे, आपको ये एक खेल लग रहा था, लेकिन वो तंग हो रहा था। तो मैंने आपको कुछ कहने के बजाय अमली तौर पर कर दिखाया और नतीजा देखा आप दोनों कितने डिस्टर्ब हो गए और कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी। आइंदा किसी को तंग करते हुए ये सोचना कि अगर कोई आपको तंग करेगा तो आप क्या फील करेंगे।
वली भाई ने सलमान के कांधे पर हाथ रखा।
बहुत अच्छी बात है सुलेमान, अगर तुम्हें एहसास हो गया है तो काफ़ी है। आप दिल के बुरे नहीं हैं सुलेमान, लेकिन आप शरारत बहुत करते हैं। ध्यान रखें कि मखलूक खुदा को आपके हाथों नुकसान ना हो। इंशाअल्लाह।
वो भाग कर गया और पार्क के बाहर ठेले से पॉपकॉर्न खरीदा और ले जाकर इस छोटी सी बच्ची को थमा दी और साथ में कहने लगा,
मैं बहुत बुरा हूँ, लेकिन क्या आप मुझे मुआफ़ कर सकती हैं?
वली भाई और फहद दोनों दूर खड़े ये सब देख रहे थे और मुस्कुरा रहे थे। बच्ची ने मुस्कुराते हुए सलमान की तरफ देखा और इसके हाथ से पॉपकॉर्न लेते हुए बोली, कोई बात नहीं भाई। सलमान खुश खुश वापस वली भाई के पास आ गया तो वली भाई कहने लगे,
आप दिल के बुरे नहीं हैं सुलेमान, लेकिन आप शरारत बहुत करते हैं। ध्यान रखें कि मखलूक खुदा को आपके हाथों नुकसान ना हो।
सुलेमान ने कहा,
जी वली भाई, मैं कोशिश करूँगा, इंशाअल्लाह।
वली भाई और फहद यक ज़बान होकर बोले और तीनों मुस्कुराते हुए बाकी बच्चों की तरफ बढ़ गए।
इंशाअल्लाह।
इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।